Stammering यानी हकलाने की समस्या वो समस्या है जो आप बिल्कुल ठीक होते हुए भी अपने में हीन भावना महसूस करते हैं। आपके स्वास्थ्य में कोई दिक्कत नहीं है, आपका बॉडी बिल्कुल फिट है, लेकिन आपको हीन भावना रहती है क्योंकि आप अपनी भावनाओं को सामने वाले से उस स्मूथनेस से प्रकट नहीं कर पाते हैं जितनी सरलता से वो अपनी बात आपके सामने प्रकट कर रहा है। आज हम इस वीडियो में आपकी इसी समस्या का निदान करने का प्रयास करेंगे। हम लोग ढूंढेंगे इस बात का जवाब कि कैसे आप सर उठा के समाज में अपनी बात दूसरे तक पहुंचा सकें। नमस्कार साथियों, doctor Umang Khanna homeopathic clinic के इस प्रोग्राम में आपका एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, आज हम बात करेंगे Stuttering यानी Stammering के विषय में, यानी कि स्पीच फ्लुएंसी डिसऑर्डर के विषय में, जो कि बचपन में होती है, यानी बच्चों को यह होती है और वक्त आते आते ये ठीक हो जाती है, लेकिन कभी कभी ये एडल्ट एज तक कंटिन्यू करती है और उस वक्त ये जो स्पीच डिसऑर्डर होता है ये एक परेशानी का, सामाजिक और मानसिक दोनों परेशानी का सबब बन जाता है। Homeopathy में इस समस्या की कारगर दवाएं हैं जो आपकी Stammering को ठीक कर सकती हैं। आज हम आपका उन्हीं दवाओं के विषय में चर्चा करेंगे। सबसे पहले साथियों ये जान लेते हैं Stammering होती क्या है। Stammering यानी Stuttering यानी कि स्पीच फ्लुएंसी डिसऑर्डर चाइल्डहुड की वह कंडीशन होती है कि जब आप पूरे वर्ड्स को या सेंटेंसेस को एक बार में फ्लुएंटली नहीं बोल पाते हैं और किन्हीं वर्ड्स को आप रिपीट करने लगते हो और वही वर्ड्स बार बार आपके सामने आने लगते हैं। यह जो स्थिति होती है इसी स्थिति को Stuttering यानी कि Stammering कहते हैं। Stammering के सिम्टम्स साथियों जो कि सामने ही एविडेंट होते हैं, जब कोई व्यक्ति बोलता है या तो उसके वर्ड्स फंसते हों, वो ना बोल पाता हो, सेंटेंस फंसते हों, रिपीटिशन ऑफ वर्ड्स होते हो, या उसमें एक्स्ट्रा वर्ड उम आ इस तरह के एक्स्ट्रा वर्ड्स ऐड हो जाते हों। इस तरह की जो स्थिति स्पीच में एविडेंट होती है वही Stammering के सिम्टम्स होते हैं। कॉजेस साथियों, Stammering के कॉजेस आप दो तरह से क्लासिफाई कर सकते हैं, या तो ये मोटर कॉजेज होते हैं या फिर ये जेनेटिक होते हैं। मोटर कॉजेज हो गए कि जब आपका ब्रेन जो सिग्नल भेजता है उसकी टाइमिंग और उसका एग्जीक्यूशन, जो मोटर नर्व्स का एग्जीक्यूशन होता है मैसेज का, उसमें डिफरेंस आ जाता है तो आपके Stammering होने लगती है। और दूसरा जेनेटिक होता है कि परिवारों में ही चलता है कि पूरे परिवार ही थोड़ा स्टैमर करता है, थोड़ा हकलाता है। तो यह दो बेसिक कॉज होते हैं Stammering के विषय में। समस्या है Stammering एक स्वास्थ्य की, लेकिन Homeopathy में इस समस्या की कारगर समाधान है। आज हम बात करेंगे आपको कुछ ऐसी ही दवाओं की जो आपकी Stammering को मैनेज और cure करने में मदद करेंगी। दवाएं बताने से पहले साथियों ये बता दें, दवाएं आपकी जानकारी के लिए हैं, कोई भी दवा बिना कुशल चिकित्सक से पूछे मत लीजिएगा। चलते हैं साथियों उस सफ़र पे, आपको बताते हैं Stammering को cure करने की कुछ बहुत कारगर होम्योपैथिक दवाएं। Stammering की साथियों नंबर 1 दवाएं, या यूँ कहूँ दो दवाएं ऐसी हैं जो बहुत कारगर हैं। पहली दवा है स्ट्रेमोनियम और दूसरी दवा है लेकेसिस। स्ट्रेमोनियम उस स्थिति में बहुत कारगर दवा है Stammering की जब आपको वर्ड बोलने से पहले मरीज को बहुत ताकत लगानी पड़ती है और वक्त लगता हो, वह जो स्थिति होती है उसकी बहुत कारगर दवा है स्ट्रेमोनियम। आप स्ट्रेमोनियम 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार हर उस मरीज को दे सकते हैं जिसको वर्ड एग्जर्ट करने से पहले, वर्ड को बोलने से पहले बहुत ताकत लगानी पड़ती है, फिर वो वर्ड उसके ज़ुबान से निकल पाता है, मुंह से निकल पाता है। उस स्थिति में दवा कारगर है स्ट्रेमोनियम। और लेकेसिस साथियों उस स्थिति में बहुत कारगर है जब कुछ स्पेसिफिक वर्ड्स होते हैं मरीज़ के जो स्टैमर करते हैं, हकलाते हैं, रुकते हैं ज़ुबान पर, मरीज़ बोल नहीं पाता है। अगर उस तरह की स्पेसिफिसिटी है वर्ड में तो आपकी दवा लैकेसिस है। आप लैकेसिस 1 EM की 3 खुराक 55 मिनट के फासले पर हर हफ्ते ऐसे मरीज़ को दे सकते हैं जिसको रात में सोने के बाद तकलीफ़ें ज़्यादा बढ़ती हों, जिसके अगर आप नोटिस करें तो ज़ुबान में ब्लूनेस, टंग में ब्लूनेस कहीं ना कहीं आप पाएंगे, और जो स्पेसिफिक वर्ड्स पे स्टैमर करता हो, हकलाता हो, उनको बोल ना पाता हो, तो उसके लिए लैकेसिस बहुत कारगर दवा है। एक स्थिति साथियों आती है कि जब मरीज़ को Stammering के गुस्सा आता है तो उसके स्टैमर होने लगते हैं वर्ड्स। तो अगर यह स्थिति होगी जब आप आक्रोश में आते हो, एंग्री होते हो और उससे हमें आपको आपकी आवाज़ हकलाने लगती हो, वॉइस की Stammering होने लगती हो, तो उस स्थिति की Homeopathy में बहुत कारगर दवा है बूफो। आप बूफो 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार ऐसे मरीज़ को दे सकते हैं जिसको गुस्सा बहुत आता हो और गुस्सा आने पे वह हकलाने लगता हो, तो यह दवा आपकी मदद करेगी और आपको लाभ देगी। एक स्थिति साथियों आती है Stammering के मरीज़ के साथ, हकलाने की, Stuttering के मरीज़ के साथ, कि वो पूरा सेंटेंस तो बोल लेता है लेकिन सेंटेंस के जो लास्ट वर्ड होता है वो नहीं बोल पाता। तो अगर यह स्थिति हो कि लास्ट वर्ड बोलने में दिक्कत होती हो तो उस स्थिति की Homeopathy में बहुत कारगर दवा है lycopodium clavatum. Lycopodium clavatum 30 power में 2-2 बूंद दिन में 3 बार हर वो मरीज़ ले सकता है जिसको लास्ट वर्ड्स में Stammering होती हो, पेट में उसके गैस बनती हो, गुड़गुड़ाहट रहती हो और उसकी तकलीफ़ें 4 बजे शाम को बढ़ती हों, अगर यह सिम्टम हो, खाने में उसको मीठा पसंद हो, अगर यह सिम्टम हो तो उसकी lycopodium clavatum drug of the choice हो सकती है। एक स्थिति साथियों आती है कि जब पुरुष साथी या महिला साथी आपस में संभोग करते हैं उसके बाद Stammering होने लगती है बातचीत में, तो अगर यह स्थिति हो साथियों तो इस स्थिति को ठीक करने की Homeopathy में बहुत कारगर दवा है सेड्रॉन। आप सेड्रॉन 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार ले सकते हैं। उस स्थिति में कि जब आप अपने साथी के साथ इंटीमेट होते हो तो उसके बाद आप हकलाने लगते हो, तो यह दवा आपको लाभ देगी, आपके Stammering को ख़त्म करेगी और आपको ठीक करेगी। एक स्थिति साथियों आती है कि मरीज़ जब सेंटेंस बोलता है तो उसका जो पहला पार्ट सेंटेंस का होता है उसमें वह हकलाता है, स्टैमर करता है और फिर बाद का सेंटेंस वो आराम से बोल लेता है। तो अगर यह स्थिति हो कि सेंटेंस के पहले हिस्से को आधे हिस्से में वो Stammering होती हो तो उस स्थिति की बहुत अच्छी दवा है स्पाइजीलिया। आप स्पाइजीलिया 30 पावर में 2-2 बूंद हर उस व्यक्ति को दे सकते हैं जिसको सेंटेंस के फर्स्ट पार्ट में Stammering होती हो, उसको माइग्रेन भी हो सकता है हो और उसके आधे सर में दर्द होता हो, तो स्पाइजीलिया आपकी उस स्थिति में ड्रग ऑफ the choice हो सकती है। अगर साथियों आपको अक्षर XSVATB, XSVATB इन अक्षरों के वर्ड्स बोलने में दिक्कत होती है तो इस स्थिति की Homeopathy में बहुत कारगर दवा है लेकेसिस। आप लेकेसिस 1 EM 3 खुराक 5-5 मिनट के फासले पर ऐसे मरीज़ को दे सकते हैं जिसमें ये हमारे बताए हुए वर्ड्स की ओमिटिंग है। वह वर्ड्स जब आते हैं तो मरीज़ स्टैमर करने लगता है, हकलाने लगता है, तो आप यह दवा दे दें तो वह उन वर्ड्स पे हकलाएगा नहीं और इसी तरह उसका हकलाना यानी Stammering ठीक हो जाएगी। एक स्थिति साथियों आती है कि मरीज़ मेंटली बहुत एक्साइटेड होता है। जब वह मेंटली बहुत एक्साइटेड होता है, उसका बहुत दिमाग में बहुत कौतूहल मचा होता है, तो वह हकलाने लगता है। तो अगर ऐसी स्थिति हो तो ऐसी स्थिति को ठीक करने की Homeopathy में बहुत कारगर दवा है कॉस्टिकम हेनीमिनाई। आप कॉस्टिकम 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार हर उस मरीज़ को Stammering के या हकलाने के उस मरीज़ को दे सकते हैं जिसके ओवर एक्साइटमेंट से वो हकलाने लगता हो, तो कॉस्टिकम आपका बहुत अच्छा काम करेगी और आपको रिलीफ देगी। कॉस्टिकम की एक बात और होती है साथियों, जो कॉस्टिकम का मरीज होता है उसको लोगों के प्रति बहुत संवेदना रहती है, great sympathy for the suffering of others. तो अगर यह स्थिति हो तो दवा आपकी कॉस्टिकम है। एक स्थिति साथियों आती है कि मरीज़ को Stammering होती है और वो अपने शब्दों को ही निकल जाता है, बात को बोल ही नहीं पाता है। तो अगर Stammering की यह स्थिति है तो साथियों इस स्थिति को ठीक करने की Homeopathy में बहुत अच्छी दवा है सिस्कुटा विरोसा। आप सिस्कुटा विर 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार ले सकते हैं। यह दवा आपकी Stammering को भी ख़त्म करेगी और आपको बिल्कुल ठीक करेगी। एक स्थिति साथियों आती है, मरीज जब जल्दी जल्दी बोलता है तो हकलाने लगता है। तो अगर आपके Stammering है और जब आप जल्दी बोलते हो, फास्ट बोलते हो, तो आप स्टैमर करने लगते हो, हकलाने लगते हो, तो उस स्थिति की Homeopathy में बहुत अच्छी दवा है और दवा का नाम है लैक कैनाइनम यानी लैक can. आप लैक can 30 power में 2-2 बूंद दिन में 3 बार ऐसे मरीज़ को दे सकते हैं जो जब तेज़ बोलता हो तो हकलाने लगता हो। तो यह दवा उसकी मदद करेगी, उसकी Stammering को ख़त्म करेगी, उसकी Stuttering को ख़त्म करेगी, हकलाने को बंद करेगी और मरीज़ को इस समाज में सर उठा के जीने का मौका देगी। एक स्थिति साथियों आती है Stammering की कि मरीज़ को जुबान में भारीपन लगता है। तो अगर आपको टंग में हैवीनेस का सेंसेशन हो और आपके Stammering यानी Stuttering हो रही हो तो उस स्थिति को ठीक करने की Homeopathy में बहुत कारगर दवा है नेट्रम कार्बोनिकम। आप नेट्रम कार्ब 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार ले सकते हैं। यह दवा आपकी Stammering को भी ख़त्म करेगी और जो जुबान का भारीपन होता है, टंग की हैवीनेस होती है, उसको भी ख़त्म करके आपको लाभ देगी। नेट्रम कार्ब साथियों मिल्क एलर्जी की भी बहुत अच्छी दवा है। अगर किसी बच्चे को दूध पी के उल्टी आ जाती हो, विशेष तौर पे मिल्क एलर्जी हो, तो नेट्रम कार्ब बहुत अच्छी दवा है। आप उसको नेट्रम कार्ब दीजिएगा, उसको दूध पीने के बाद उल्टी नहीं आएगी। एक स्थिति साथियों आती है कि मरीज जब अनजान लोगों से बात करता है तो स्टैमर करने लगता है। तो अगर यह स्थिति हो कि जब पेशेंट अनजान लोगों से बात करता हो तो स्टैमर करने लगता हो, हकलाने लगता हो, तो उस स्थिति की भी Homeopathy में बहुत अच्छी दवा है और दवा का नाम है स्टेफिसेग्रिया। आप स्टेफिसेग्रिया 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार हर उस मरीज को दे सकते हैं जो अनजान लोगों से बात करने में हकलाता हो। यह दवा उसको लाभ देगी और उसको एक मानसिक सुकून देगी, क्योंकि उसका मर्ज अगर ये सिम्टम है तो इस दवा से जा चुका होगा। बच्चों में साथियों Stammering की शिकायत बहुत पाई जाती है और बच्चों में Stammering को रोकने की स्पेसिफिक दवा है और दवा का नाम है बोविस्टा। तो अगर बच्चों में Stammering है तो आप अनसिम्टम के साथ बोविस्टा 30 पावर में 2-2 बूंद भी इलाज में शुरू कर सकते हैं। यह दवा बच्चे को लाभ देगी और उसकी Stammering यानी Stuttering को ख़त्म करेगी। ये साथियों को दवाएं थी Stammering के, जो कि एक ऐसी समस्या है जो बिल्कुल सही होते हुए भी आप इतना परेशान हो जाते हैं कि समाज में आपको एक हीन भावना महसूस होने लगती है। निश्चित रूप से यह दवाएं बहुत कारगर है साथियों।
लेकिन हमारा आपसे निवेदन है, कोई भी दवा कुशल चिकित्सक से पूछ के ही लीजिएगा और ये भी ध्यान रखिएगा उसकी बताई हुई दवाएं हमारी दवाओं से भिन्न हो सकती हैं। तो उससे अभी हमें ये सुनने में आता है कुछ मरीज उसे बहस करने लगते हैं डॉक्टर से, तो Homeopathy का दायरा बहुत बड़ा है। हो सकता है वो डॉक्टर मुझसे ज़्यादा काबिल हो, हो सकता है वो दवा आपको सही बता रहा हो, हो सकता है आपका सिम्टम इस वीडियो में मेंशन ना हो। तो कोई भी दवा किसी कुशल चिकित्सक से प्रिस्क्राइब करा के लीजिएगा और जल्दी से स्वस्थ होइएगा। मन में कोई क्वेरी हो तो आप व्हाट्सएप करिएगा हमारे नंबर पे, हम कोशिश करेंगे कि आपको आपकी क्वेरी का जवाब दे सकें। वीडियो साथियों अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, SHARE करिएगा। आपने अपना चैनल सब्सक्राइब करा होगा, अपने अन्य साथियों से आप सब्सक्राइब कराइएगा और बेल आइकन को क्लिक करके सबसे पहले सबसे नया वीडियो यूँ ही प्राप्त करते रहिएगा। आपका साथियों इतनी देर हमें वक्त देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।